Hello, welcome to tech Sharmit. आज के सेशन में हम RPGLE का एक और Builtin function देखेंगे जो है डेट। तो मैंने यहाँ पे एक प्रोग्राम क्रिएट किया हुआ है, मैं आपको वो प्रोग्राम दिखाता हूँ। तो यहाँ पे तो वही कंट्रोल ऑप्शन स्पेसिफाई किए हुए हैं जो हमारे डीबगिंग के लिए हम यूज़ में लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने नो डीबग आयो सेट किया हुआ है, जिससे क्या है जब भी हम प्रोग्राम डीबग करते हैं तो वो बार बार अगर हम कोई फाइल इनपुट आउटपुट मोड में यूज़ कर रहे हो तो उसको शो नहीं करता। तो ये बाय डिफ़ॉल्ट मैं हर प्रोग्राम के लिए लिखता हूँ, ठीक है। उसके बाद में मेन हमारा कंटेंट यहाँ से है वेरिएबल डिक्लेरेशन से। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने कुछ वेरिएबल डिक्लेयर किए, ये हम लाइन बाय लाइन देखेंगे कि कौन सा वेरिएबल किस लिए हमने यूज़ में लिया हुआ है। और मैं आपको डिक्लेरेशन बता देता हूँ। यहाँ पे जैसे एक current date नेम से एक वेरिएबल है जिसका डेटा टाइप है डेट, फिर एक नम डेट वन नेम से बनाया है जो न्यूमेरिक एट का है, similarly num date two numeric eight, एक मैंने कैर डेट से बनाया है जिसमें सिक्स कैरेक्टर स्टोर कर सकते हैं, और एक रिजल्ट डेट जो डेट टाइप का है, ठीक है। तो अब हम स्टेप बाय स्टेप देखते हैं। तो %Date क्या होता है? %Date एक ऐसा Builtin function है जो कोई भी सपोज हमारे पास करेक्टर वैल्यू है, करेक्टर इंफॉर्मेशन है, उसको हम अगर डेट में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो हम वहाँ पे %Date यूज़ करते हैं। कोई न्यूमेरिक वैल्यू है जिसको हमें डेट में कन्वर्ट करना है तो हम वहाँ पे भी %Date यूज़ करेंगे। तो मेनली करेक्टर को, न्यूमेरिक वैल्यू को और किसी डेट कन्वर्जन के लिए हम %date built in function का यूज़ में लेते हैं। लाइन नंबर ट्वेंटी पे आप ये वाला पोजीशन देखोगे तो ये क्या है, मैंने यहाँ पे %Date और ओपन और क्लोज पैरेंथेसिस लिखा हुआ है। तो इसका मीनिंग क्या है, अगर हमारे को कोई भी सिस्टम की current date रिट्रीव करनी है तो इस तरह से आप %Date का यूज़ कर सकते हो। तो इससे हमारे को जो भी current date होगी वो current date में स्टोर हो जाएगा। तो ये वेरिएबल मेरा जो current date है इसमें जो भी आज की डेट होगी वो यहाँ पे असाइन हो जाएगी। तो एक ये तो यूज़ हमारा %Date का ये है कि अगर हमारे को current date निकालना है तो हम इजीली निकाल सकते हैं। उसके बाद में मैंने उस डेट को डिस्प्ले किया हुआ है, current date को, जो हम आउटपुट में देखेंगे। नेक्स्ट, अब मैंने नम डेट वन एक वेरिएबल बनाया है जिसमें कुछ डेट को स्टोर किया है। तो लेट्स से अभी हम ये यहाँ पे 2004 कर देते हैं, 2004 जनवरी 1, ठीक है। तो अभी हम क्या करेंगे, ये हमारे पास न्यूमेरिक डेट न्यूमेरिक टाइप का है, तो इसको हम डेट में कन्वर्ट करेंगे। कैसे करेंगे, यहाँ पे %Date लिखेंगे और ओपन करेंगे इसको पैरेंथेसिस को, और उसमें लिख देंगे नंबर डेट और फिर क्लोज कर देंगे। तो ये क्या करेगा, जो भी इसके अंदर वैल्यू लिखी है उसको डेट में कन्वर्ट करेगा और फिर रिजल्ट डेट में स्टोर कर देगा। रिजल्ट डेट हमारा टाइप क्या है, डेट। तो जो भी इससे रिटर्न होगा वो डेट होगी एक, तो वो डेट को हम डेट टाइप वेरिएबल में स्टोर कर रहे हैं।
तो सेकंड हमारा जो यूज़ हो गया %Date का वो ये है कि कोई भी न्यूमेरिक वैल्यू है, वैलिड न्यूमेरिक वैल्यू, तो ये उसको डेट में कन्वर्ट कर देता है। फिर हमने इसको यहाँ पर डिस्प्ले डेट कराया हुआ है, तो हम आउटपुट में देखेंगे किस तरह से हमारा आउटपुट मिलता है। थर्ड जो हम यूज़ कर सकते हैं वो है कैरेक्टर वैल्यू को कन्वर्ट करने के लिए। तो यहाँ पे जैसे कि नाम है वेरिएबल का कैर डेट मीन्स यहाँ पे कैरेक्टर वैल्यू स्टोर कर रहे हैं, और यहाँ पे मैंने सिक्स डिजिट लिए हैं, जैसे मंथ, डेट और ईयर, ठीक है, एम डी वाई। ये मेरा फॉर्मेट है, ये मैंने कमेंट लिखा हुआ है साइड में। इस तरह से आप कमेंट लिख सकते हो प्रोग्राम में, स्लैश स्लैश, तो उसके बाद वाली लाइन क्या कंसिडर नहीं होती। तो यहाँ पे M M D D Y Y, तो ये फॉर्मेट है मेरा इसका। अब मैं इसको फॉर्मेट चेंज करके दिखाता हूँ। तो %Date के साथ में आप इस तरह से कॉलम कॉलन दे के एक और वैल्यू पास कर सकते हैं जो होगा डेट का फॉर्मेट। तो जो भी अगर आपको डेट का फॉर्मेट में कन्वर्ट करना है आप वो यहाँ लिख सकते हो, और फिर उससे जो आउटपुट हमें रिटर्न करेगा वो हम अपने वेरिएबल में स्टोर करेंगे। तो यहाँ पे जो मैंने current date वेरिएबल बनाया था उसी में हम आउटपुट स्टोर करेंगे। तो अभी ये यहाँ पे क्या कर रहा है, हमारा करंट फॉर्मेट ये है सिक्स डिजिट का ट्वेल्व ट्वेंटी वन ट्वेंटी वन, तो इसको ये कन्वर्ट करेगा स्टार एम डी वाई ज़ीरो। ये क्या होता है, ये इस तरह का फॉर्मेट होता है। तो इसमें यहाँ पे four Y M M D T, तो ये इसको यहाँ पे कन्वर्ट कर देगा और हमारा वेरिएबल current date में हमारा इस तरह की डेट स्टोर हो जाएगी। और फिर मैंने इसको यहाँ पे डिस्प्ले कराया है और star I N L R on किया, मतलब ये हमारा लास्ट रिकॉर्ड है, प्रोग्राम एंड है। तो अभी मैं इसको कंपाइल करता हूँ और आपको आउटपुट दिखाता हूँ। कॉल करते हैं। तो सबसे पहले तो हमारा वो %Date वाली जो लाइन थी उससे हमारा आउटपुट आया है, उसमें current date आ गई, तो twenty twenty one twelve twenty one. Second जो हमने न्यूमेरिक वैल्यू को कन्वर्ट करके डेट बनाया था, तो न्यूमेरिक वैल्यू हमारी ये थी two zero zero four zero one zero one, तो ये इस तरीके से डेट की फॉर्मेट में आ गई। थर्ड जो हमारा कैरेक्टर था उससे हमारे को वैल्यू हमने एम डी वाई ज़ीरो फॉर्मेट में लिया है, तो वो सिक्स डिजिट था, उसको देखो यहाँ पे आप, यहाँ पे ये ईयर हो गया Y Y Y Y M M T T. तो इस तरीके से हम डेट Builtin function का यूज़ कर सकते हैं। तो डेट में काफ़ी सारे फॉर्मेट होते हैं, जैसे I S O, U S A, J U L, तो वो आप नेट पे देख सकते हैं, आपको डिफरेंट IBMI की साइट पे मिल जाएगा। तो डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मेट है, जिस भी फॉर्मेट में आप कन्वर्ट करना चाहते हैं उस फॉर्मेट का नेम यहाँ पे लिख सकते हैं, जैसे star M D Y, star I S O, star U S A. तो अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग हम चेक कर सकते हैं। तो मेनली %Date का इतना यूज़ होता है कि अगर कोई एक तो current date अगर हमारे को चाहिए तो %Date लिख सकते हैं, और न्यूमेरिक वैल्यू चाहिए, न्यूमेरिक वैल्यू को कन्वर्ट करना है तो हम उस केस में यूज़ करेंगे, और plus character, valid character value होगी कोई भी सही वैल्यू, तो उसको भी हम किसी भी पर्टिकुलर फॉर्मेट में चेंज कर सकते हैं %Date की हेल्प से।
तो मेनली डेट के लिए यही है। आने वाले सेशन में अगर नीड रहेगी तो मैं सारे जो भी डेट कन्वर्जन होंगे तो उसका भी एक सेपरेट सेशन यहाँ पे अपलोड कर दूँगा, बट अभी के लिए आप इस तरह से %Date का यूज़ कर सकते हो। और एक यहाँ पे एक और अगर मैं आपको बता देता हूँ कि जैसे आपको कोई भी डेट को किसी पर्टिकुलर फॉर्मेट में ही रिटर्न करनी है तो आप यहाँ क्या कर सकते हो, उसका फॉर्मेट नेम दे सकते हो, जैसे स्टार आईएसओ इस तरीके से। तो अभी क्या होगा, जो भी हम डेट इसमें स्टोर करेंगे उसका जो फॉर्मेट रहेगा वो आईएसओ में हो जाएगा। ऐसे अगर यूएसए लिखोगे तो यूएसए में, तो जो भी इसमें वैल्यू आएगी वो इस फॉर्मेट में आएगी, आईएसओ यूएसए जो भी रिक्वायरमेंट है आप उस तरीके से करके देख सकते हो। डेट के लिए यही था। Next percentage date built in function के लिए अभी के लिए इतना ही था। नेक्स्ट सेशन में अगर नीड हुई तो मैं आपको इसके कन्वर्जन के बारे में बता दूंगा। सो अभी के लिए इतना ही है। So thank you for watching tech Sharmit.